आप सभी को जै माता दी, जै भोलेनात, मैं आपकी अपनी गुरूमा महामनलेश्वर अंजनी देवाजी, आज बहुत ही सुन्दर विशे लेकर मैं इस वीडियो को बना रही हूँ, आप सब जानते हैं कि पिछले नौ दिनों से माभगवती की नवरात्रे चल रही थी, और ऐसे समय में एक बहुत ही सुन्दर प्रश्ण हमारे सामने आया, जिस विशे पर आज मैं आप सब से बात करना चाहती हैं, आप सब वीडियो को बहुत प्यार देते हैं, इसके लिए आप सभी को शुब आशिरवाद, और आज के विशे को आपको बहुत ध्यान से सुनना भी है और समझना भी है, सनातन धरम जो है, वो साश्वत धरम है, जो हमारे लिए बहुत उपयोगी रहता है, जिस विशे पर मैं आज ये बात करने जा रही हैं, आपने और हमने कई बार देखा है, कि बहुत सारे मंदरों में, सनातन धरम में कुछ विशेश बाते बताई ज जाती हैं, जो हमें मंदर में जाते समय अपने जीवन में धारन करनी चाहिए, जिसमें सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, तो मैं अपने आज पुशाक के विशे पर बात करना चाहती हूँ, कि हमारे लिए कैसी पुशाक होनी चाहिए, और जो पुशाक है, उसका हमारे जी पुशाक को बहुत पसंद करते हैं, वो naturally ऐसा वस्तर है, जो कोई पैंट नहीं होती है, और कोई निकर बुशट जो ये सब चीज़े होती हैं, वो नहीं चलती हैं, क्यों नहीं चलती हैं, उस पर चर्चा करने से पहले ये बता दूं, कि जो ये आप करते हैं, उसका आप के उ प्रचानी मिलती हैं, देखे हमारा उदेशे मा भगवती, देवी देवताओं को प्रसंद करना है, इसलिए हम मंदिर में जाते हैं, और क्योंकि मंदिर के अंदर जो है, देवी देवताओं का आसन सजा हुआ होता है, ऐसे में वहाँ पर माता रानी की बहुत सारी उर्जा, जो है, समाहित होती है, हमारा उदेशे क्या है, उस उर्जा से जाकर जुड़ना, जिससे हमारे शरीर के जो भी विकार है, जो भी समस्याएं है, या फिर ये कहें कि अगर हमारे अंदर की कोई कमी है, उसे पूरा करने के लिए हम उस थान से जुड़ते हैं, जहां पर बहु जो हमेशा उनी वस्त्रों को धारन करना चाहिए जिससे हमारा शरीर पूरा ढका हुआ दिखाई दे इसका मतलब क्यूं हमें वस्त्र पहने इसलिए नहीं कि इससे जो है आप अच्छे लगते हैं या बुरे लगते हैं देखे जिस परकार मैंने पूरा वस्तर पहना हुआ है इससे ही क्या होगा कि जिस जगाँ पर में जाती हूँ तो वहाँ पर क्या होता है कि जो उर्जा है वो हमारे कपड़ों पर जाकर चिपक जाती है। जैसे आपने देखा कि अगर आप हवन करते हैं, तो हवन के समय जो आपने कपड़े डाले हैं, उसमें हवन की खुश्बू आदनी लग जाती है, तो वो खाली खुश्बू नहीं है, उसमें हवन के समय आवाहित किया हुए देरी देवताओं का आशिरवाद जो है उर्जा के संचार होता है और हमारे शरीर में भी वही उर्जा समाहित हो जाती है, इसलिए हमें कपड़ों का चैन ऐसा करना चाहिए, जिसमें बाजुए धकी हुई हो, पैर धके हुए हो, सिर धका हुआ हुआ हो, इससे क्या होगा, इससे आपको आपकी पूजा का भरपूर लाब प् ना लेता है, उस पर चरम तक पहुच जाता है, जहां उसने भगवान को प्राप्त कर लिया है, और भगवान को अच्छे से समझ लिया है, शक्ति को समाहित कर लिया है, उसके बाद वो चाहिए जो जीवन जीए, लेकिन एक साधक के लिए, एक भगवान को प्राप्त करने क लिए हमें जो है ऐसे ही वस्त्रों का चैन करना चाहिए दूसरी बात में आपको बता देना चाहती हूं कि हमारे सनातन धरम हो या फिर कोई भी धरम हो हम इस तुरियों को जो है बाल खुले छोड़ कर किसी भी मंदिर किसी भी पूजास्थल किसी भी कीरतन चोकी जागरण सत् चाहती हूं कि हमारा मंदिर में जाने का उद्देश्य क्या है मंदिर में जाने का उद्देश्य है भगवान को पाना भगवान की प्रती अपने आपको समीपता की और लेकर आना जिससे हमारे जीवन का कल्यान हो पहली बात दूसरी बात कि हमारा जो ध्यान है वो हमारे दे बालों को खुला छोड़ देते हैं या फिर मंदिर में बालों को खुला छोड़ कर आते हैं इससे हमारी जो पूजा है वो खराब होने लग जाती है पूजा जो हमें शुब फल परिनाम नहीं देते हैं पहले बताओं कि हमें बाल क्यों नहीं खोलने हैं क्योंकि बाल खुले से जो भी हमारे शरीर की उर्जा है वह उर्जा जो है वह समाप्त होने लग जाती है जो भी हमने अच्छा किया हुआ होता है वह बाल खोलने से जो है निरंतर हमारे शरीर के अंदर से उसका प्रवाह बढ़ता चला जाता है और अंदर से जो है हमारे शरीर की भक्ती रूपी उर्जा है वो खतम हो जाती है इसी लिए हमें बालों को खुला नहीं छोड़ना चाहिए अब बाल खुले की तो मैंने आपको बता दिया कपड़ों का भी मैंने आपको बता दिया अब आप ये देखिए कि जो भी संत महापुरुष है या फिर किसी भी ऐसे धरम से जुड़े हुए लोग हैं जो अपने सर पर कपड़ा रख कर रहते हैं उसका क्या महतर है देखिए एक तो कपड़ा सर पर रखने का अर्थ होता है कि आपका आपके भगवान और आपके गुरु के प्रतिकी आस्था उनका सम्मान जो बहुत विशेश होता है अगर आपके बाल खुले हुए होंगे तो आप अपनी चुन्नी को टिका नहीं सकते सर के ओपर नहीं रुकेगी बार बार आप चुन्नी को ऐसे से करेंगे फिर वो नीचे गिरने लग जाएगी जिससे आपका जो ध्यान है वो आपके भगवान में नहीं लगता है अगर आपका सिर ढखा हुआ होता है तो शरीर के अंदर जो पाठ करने के बाद उर्जा आती है वह जो है हमारे शरीर के अंदर ही रहती है सर खुला छोड़ने से उर्जा का जो परवा है वो भार्की और चला जाता है और अगर मैं बात सम्मान की करूं तो सर ढखना जो है हम अपने देवी देवताओं के प्रत फिर संपर्क नहीं बनाना है अब आपने देखा होगा कि जो भी इस्तरी हो पुरुष के अक्सर बाल छोटे होते हैं लेकिन कई बार पुरुषों के भी बाल कोई धरम से जुड़े हुए हैं सनातन धरम में भगवान की साधना से जुड़े हैं तो उनके भी केश जो है लंब किसी प्रकार से हवा लगने लग जाती है हवा रूप में कोई भी शक्ति जो है किसी व्यक्ति के संपर्क में आती है तो वह जो है अपने बालों से जुलने लग जाता है इसका मतलब यह है कि जो खुले बाल है उससे संपर्क जल्दी होने लग जाता है अब जल्दी होने का मतलव किया है जब हमारा शरीर के बाल खुला है तो ये जो है पवित्र शकतियों के लिए भी और नकारातमक शकतियों के लिए इक खुला निमंतरन हैं इसलिए कभी कोई आपके ओपर जादू टोना कर देगा या या फिर कोई और आपके उपर कुछ गलत करना चाहेगा तो वो बहुत ही जल्दी हुने लग जाता है इसलिए इस्तरियों को अपने केश खुले नहीं छोड़ने चाहिए लेकिन आज कल तो जमाना जो दौर है वो बिल्कुल बदल चुका है आज कल लड़कियां जो है खुले नहीं होगा आप अपने फैशन को देखिए लेकिन इस बात का भी विशेश आपको ध्यान रखना है खुले बाल चोड़कर चोक पर चुड़ाहे पर घूमना और यूहीं पेड़ो पोधों के नीचे से निकल जाने यह कोई अंधविश्वाश नहीं है यह बहुत बड़ा स समक्ष बैठें जब आप अपने घर में सिर्ध होते हैं तो सिर्ध होने के सूखने के बाद तुरंत जो है उन्हें थोड़ा सा लपेट लेना चाहिए लड़कियों को अपने और महिलाओं को अपने वाल नहीं खुले छोड़ने चाहिए यह भगवान से तो हमें दूर करता है लेकिन कभी कभी हम जो है नकारातमकता के प्रभाव में बहुत जल्दी आने लग जाते हैं क्यों सर घूमता है इस पर भी मैं बहुत जल्द आपको एक वीडियो बना कर दूँगी पहले आप इस वीडियो को देखें और मुझे अच्छा अच्छा जैमातादी लिखें और ये मुझे वचन दें कि आज के बाद आप अपने मंदिर में सर को जो है हमेशा ढखकर रखेंगे बाल कभी खुले छोड़कर अपने गुरुओं के सामने और अपने देवी देवताओं के सामने नहीं जाएंगे यहां तक कि घर के मंदिर में भी पूजा करने के लिए आपका सर हमेशा ढखा हुआ हो और बाल हमेशा बंधे हुए हो क्योंकि बंधे हुए बालों के अंदर उर्जा समाहित हो जाते हैं जब आप पूजा करते हैं तो वही जो उर्जा है दिन भर आपके साथ रहती है और सर ढखा रहने की वज़े से वो जो कपड़े आपके संग उस समय प्राप्त रहता है और जो भी कोई कस्ट आना हो वो नहीं आता इसलिए आशा करती हूं आपको पहने हुए कपड़े बाल और आपके मंदिर में कैसा एक भक्त का आचरण होना चाहिए उसी के अधार पर ही आपको आपकी पूजा का फल प्राप्त होता है तो सभी को जैकारा लगाना है आप सभी को जै माता दी जै भूले नाद जैकारा शेरा वाली माई जीदा बुल सचे दरबार की जै हूँ